Okay, one seven welcome you one everyone, once again welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो इसके पहले हमने पार्ट वन कर दिया है, अब हम पार्ट टू लेकर के आपके लिए आए हैं। चलिए तो पार्ट टू हमारे पास क्वेश्चन नंबर फाइव से स्टार्ट हो रहा है। क्वेश्चन नंबर फाइव से हम सभी क्वेश्चन करेंगे और आप मिलान कीजिए कि आपके कितने क्वेश्चन सही हैं और आपने कितना कुछ सही लिखा है। Okay, so what is a fundamental charge, मूल आवेश क्या है, इसका मान कितना। So simple question, the charge on electron, मतलब कि इलेक्ट्रॉन पर आवेश को फंडामेंटल चार्ज या मूल आवेश बोलते हैं, और इलेक्ट्रॉन पर जो आवेश होता है उसे ई के द्वारा दिखाते हैं, and this is equal to minus of one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम। ओके, तो इलेक्ट्रॉन पर आवेश को मूल आवेश या इसी को फंडामेंटल चार्ज कहते हैं। क्या इलेक्ट्रॉन विद्युत क्षेत्र में उच्च विभव की ओर गति करेगा या निम्न विभव? देखो, देखो भैया, अगर आपके पास पॉजिटिव पार्टिकल होता तो पॉजिटिव पार्टिकल हमेशा उच्च से निम्न की तरफ जाता, मतलब प्लस प्लेट से लेके माइनस प्लेट की तरफ। मगर इलेक्ट्रॉन जो होता है उल्टा चलता है, तो यह निम्न से उच्च विभव की ओर जाएगा। तो क्योंकि इलेक्ट्रॉन के बारे में बात पूछी गई है तो इलेक्ट्रॉन विद्युत क्षेत्र में कहाँ से जाएगा, निम्न टू उच्च, मतलब from lower potential to higher potential जाएगा। इंग्लिश में देखा जाए so it will going from lower potential to the higher potential. Done guys, ये हो गया। विद्युत सेल किसे कहते हैं? विद्युत सेल वह युक्ति है जिसके द्वारा, ओके, किसको, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है। इसके उदाहरण आपको देने हैं तो इसके उदाहरण कई सारे लिख दीजिए, बचपन में आपने पढ़े होंगे। शुष्क सेल यानी कि ड्राई सेल होता है, ओके, और कौन से होते हैं, डेनियल सेल होता है, ठीक है ना। और कौन सा होता है, केमिस्ट्री लैब में आपने देखा होगा या PHYSICS लैब में भी यूज होता है, लेक्लांसे सेल होता है, ओके। तो ये थोड़ा सा क्वेश्चन मैं फिर से कहूँगा, थोड़ा सा प्रॉब्लम दिया होगा, विद्युत सेल तक तो बच गया होगा, बन गया होगा बच्चों से, मगर जैसे ही उदाहरण देने की बात करी होगी बच्चों को तो बच्चे सोच रहे होंगे कि यार उदाहरण तो कभी पढ़ा नहीं है, है ना, कहीं पर आपको दिखा भी नहीं होगा, बिकॉज ये पुराने सिलेबस में आता था। अब इतने दिनों बाद इसकी कैसे याद आ गई, मैं खुद अचंभित हूँ सोच करके। सो विद्युत सेल क्या होता है, in, in English what is an electric cell? It's a device that convert the chemical energy into the electrical energy. And for an example we have the dry cell, Daniell cell, Leclanche cell. चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, ओम का नियम। ओके चलो भाई, ऊपर वाला क्वेश्चन कठिन है, नीचे वाले क्वेश्चन ने राहत दे दी। ओम का नियम लिखिए और धारा विभवांतर के मध्य ग्राफ बनाई। तो सो सिंपल था। ओम का नियम क्या था कि अगर किसी चालक की भौतिक परिस्थिति जैसे कि लंबाई, क्षेत्रफल, तापमान में परिवर्तन ना किया जाए तो चालक के सिरों के मध्य आरोपित विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होती है, अर्थात V is proportional to I। So proportional हटाने के बाद V बराबर आर आई। यहाँ पर आर जो है एक समानुपातिक नियतांक है जिसे चालक का प्रतिरोध बोलते हैं। नो नो प्रॉब्लम।
अब इसके बाद सदिश रूप में बायोट सेवर्ट लिखना है। देखिए सदिश रूप में बायोट सेवर्ट, तो आपके पास जो अदिश रूप में बायोट सेवर्ट था उससे ही थोड़ा सा ये सदिश रूप में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यदि आपके पास बायोट सेवर्ट अदिश रूप में क्या था, B इक्वल टू था mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square, ठीक है ना। तो आपको क्योंकि सदिश रूप में लिखना था सो ये क्या बन जाएगा, B equals to mu naught upon four pi, okay. जो इसकी डायरेक्शन होती थी, ओके, जो इसकी डायरेक्शन हुआ करती थी वो किस तरफ जाती थी, देखिए इसकी डायरेक्शन होती थी आई क्रॉस डी एल की तरफ, ओके, आई क्रॉस डी एल की तरफ इसकी डायरेक्शन जाया करती थी। तो mu naught upon four pi, okay, I cross D L, okay, sine theta upon में कितना, आर स्क्वायर, और यहाँ पर क्या लगता है, आर कैप लगता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आर कैप लगा करता है। यस, तो यहाँ पे सब कुछ सही है, हम्म, ओके। हाँ, यहाँ पे आई और डीएल में वेक्टर नहीं होता, थोड़ा सा मैंने अशुद्ध लिख दिया, उसको मैं सही कर देता हूँ। देखिए क्या होगा, सो ये जो फॉर्मूला होता है म्यू, देखो सबसे पहले डीबी कर लेना क्योंकि आप स्मॉल छोटा सा एलिमेंट के लिए निकाल दो। डीबी इक्वल्स टू होता है, ओके, आईडीएल एक कंप्लीट क्वांटिटी होती है, ओके, और आईडीएल के साथ यहाँ पर क्या लग जाएगा आपके पास, यहाँ पर लग जाएगा into R cap, yes, upon में कितना होता है आर स्क्वायर, ये होता है। तो ये आपका बन गया इसका वेक्टर फॉर्म का फॉर्मूला। आप चाहें तो एक चीज़ और इसको कहीं कहीं पर लिख सकते हैं, डीबी के ऊपर वेक्टर जरूर लगा देना क्योंकि वेक्टर फॉर्म है, equals to mu naught upon four pi, आप ये इसको I D L cross, अगर आप इसको ओनली आर वेक्टर ले रहे हैं तो ये आर का क्यूब बन जाएगा, मॉड ऑफ आर का क्यूब बन जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से जो है आप ये लिख सकते हैं। चलिए अगला देखते हैं, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के प्रारंभिक तथा अंतिम सिरे नहीं होते हैं। Why do no end point of magnetic field, okay yes, क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ जिस भी बिंदु से निकलती हैं वो अपने कोई भी मतलब मैग्नेटिक पोल जो होता है वो एकल नहीं होता है, वो हमेशा द्विध्रुव होता है। मतलब कि चुंबकीय जो ध्रुव होते हैं वो कभी विलगित नहीं होते हैं, वो कभी आइसोलेट नहीं होते, वो हमेशा पोल में, हमेशा द्विध्रुव, द्विध्रुव के रूप में उपलब्ध होते हैं। मतलब यहाँ पर एक सिरा नॉर्थ होगा तो ये यकीनन दूसरा सिरा क्या होगा, साउथ होगा। तो यहाँ पर ये आइसोलेट नहीं होगा, ये रेखाएँ अंदर से घूम जाएँगी और ये ध्रुवों के अंदर, द्विध्रुव के अंदर भी प्रेजेंट हुआ करती हैं। तो चुंबकीय बल रेखाएँ प्रारंभिक और अंतिम सिरे क्यों नहीं होती, क्योंकि ये समाप्त नहीं होती हैं, ये अंदर भी प्रेजेंट होती हैं और ये द्विध्रुव के जैसे काम करता है। कोई भी आपकी जो, अ, किसी भी पार्टिकल में कह लो या जिस भी मटेरियल के अंदर से आप इसको चुंबकीय रेखाएँ पास कर रहे हो तो वो द्विध्रुव के समान कार्य करेगा। ओके, और थोड़ी सी एक दो लाइन में इसके बारे में बोलूँगा कि जो चुंबकीय बल रेखाएँ होती हैं ना, वो क्लोज लूप बनाती हैं। क्या बनाती हैं? क्लोज लूप, यानी कि बंद लूप इसको हिंदी में बोलते हैं हम लोग। तो ये बंद लूप बनाती हैं, इसलिए इनके अंतिम सिरे जो होते हैं प्रेजेंट नहीं होते हैं। यस, तो ये इसका आंसर था। थोड़ा सा बायोट सेवर्ट लॉ जिनको बन गया होगा वो तो ठीक है, अब ये लिखने में थोड़ी सी कहीं ना कहीं दिक्कत जरूर ही होगी, ये भी थोड़ा सा इसकी लैंग्वेज थोड़ी सी डिफिकल्ट है लिखने में। और बाकी जिसको सदिश रूप में बायोट सेवर्ट याद होगा वो बहुत अच्छी बात है, हमने क्लास में भी करवाया था इसको, सदिश रूप में अदिश रूप में दोनों करवाया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। गॉस के नियम के द्वारा कूलाम के स्थिर विद्युत वर्ग, विद्युत व्युत्क्रम वर्ग नियम को निगमित कीजिए। Derive an expression for the Coulomb's law electrostatics by Gauss law. तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, कैसे कराया था मैंने, स्फेरिकल ज्योमेट्री लेकर के यहाँ पर एक चार्ज रखा था और इस पॉइंट पर पहले मैंने फील्ड निकलवाया था यूजिंग द गॉस लॉ, और इसके बाद मैं यहाँ पे टेस्ट चार्ज रख करके फॉर्मूला आ गया था। क्या आया था formula? One by four pi epsilon naught. किसका फॉर्मूला था? एफ का। One by four pi epsilon naught Q into Q naught upon R square. यही क्या था? यही कूलाम का नियम था। अगला क्वेश्चन, किसी चालक की धारता से क्या तात्पर्य? तो चालक की धारता बोली गई, संधारित्र की धारता नहीं लिख दीजिएगा प्लीज। बहुत बच्चे यहाँ पर अब सोच रहे होंगे, अब जैसे ही सोल्यूशन आएगा तो बिल्कुल उनमें हलचल मच जाएगी, क्योंकि बहुत बच्चों ने यहाँ पर संधारित्र की धारता लिख दी होगी, है ना। चालक की धारता बोली गई है, मतलब कि थ्योरेटिकल क्वेश्चन, क्वेश्चन बुक के अंदर से छान के निकाला गया है। चालक की धारता क्या होती? तो देखो चालक की धारता के लिए कंसेप्ट क्या लगना था कि कंसेप्ट ये लगना था कि अगर किसी को आप चालक को यदि कोई चालक है उसको आप चार्ज करते जाते हो तो उसका विभव बढ़ता जाता, मतलब V is proportional to Q। Okay, तो V equal to कितना हो जाएगा Q upon C, तो C equal to कितना हो गया Q by V, है ना। तो क्या हो जाएगा, एकांक विभव पर चालक के द्वारा संग्रहित की हुई आवेश की मात्रा को चालक का विभव बोलते हैं, याद रखिएगा, संधारित्र का विभव नहीं बोला गया है। तो चालक की धारता को प्रभावित करने वाले कारक क्या होते हैं? चालक की धारता को प्रभावित करने वाले कारक चालक का आकार, चालक का आकार हुआ करता है, दूसरा माध्यम हुआ करता है, और चालक के सामने अन्य चालक की उपस्थिति, अन्य चालक मतलब कि नियर बाई कंडक्टर जो है कोई और है कि नहीं है, तो ये तीन फैक्टर आपको लिखने थे। विद्युत वाहक बल एवं विभवांतर में कोई तीन अंतर, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। विद्युत वाहक बल आपको तब मिलेगा जब सर्किट से किसी प्रकार की धारा ना जा रही हो, विभवांतर तब आपको मिलेगा जब सर्किट से धारा ली जा रही होती है। यह विभवांतर का अधिकतम मान होता है, यह विभवांतर का अधिकतम मान नहीं होता है। ओके, एक और अंतर लिखना है, विद्युत वाहक बल जो होता है वो हमेशा समान रहता है, वो हमेशा फिक्स रहता है, कंडक्टर का कभी बदलता नहीं है, मगर जो विभवांतर होता है वो बदलता रहता है, ये भी है ना, करंट के अनुसार जो होता है बदलता रहता है। किसी चालक के प्रतिरोध विशिष्ट प्रतिरोध में तीन अंतर लिखना था। देखो भाई, मतलब आसान पेपर मतलब आसान तो है, कन्वेंशनल नहीं है, मतलब परंपरागत पेपर नहीं आया जैसे आता था कि बच्चे बढ़िया बढ़िया याद करके गए कि अब ये प्रतिरोध और विशिष्ट प्रतिरोध में वो भी तीन अंतर बताने हैं। मतलब किसमें भाई साहब, आर में और रो में तीन अंतर। तो भाई सबसे पहला इसका अंतर, इसकी इकाई लिख दो। इसकी इकाई क्या होती है, ओम। इसकी इकाई क्या होती है, ओम मीटर। अगला अंतर क्या लिख दो, यह चालक के पदार्थ के द्वारा करंट के धारा के रास्ते में उत्पन्न रुकावट को चालक का प्रतिरोध कहते हैं। ओके, चालक का प्रतिरोध कहते हैं। तो यहाँ पे आप लिख दो कि रुकावट को चालक का प्रतिरोध कहते हैं, ऐसा लिख देना। रो क्या होता है, रो को निकालना पड़ेगा आपको। आर इक्वल्स टू कितना होता है, रो एल अपॉन ए। तो रो इक्वल्स टू कितना हो गया, आर ए बाई एल। तो यहाँ से बना लो परिभाषा। एकांक अनुप्रस्थ काट एकांक लंबाई के प्रतिरोध को चालक का विशिष्ट प्रतिरोध बोलते हैं। तीसरा, ये चालक की लंबाई पर निर्भर करता है, क्षेत्रफल पर निर्भर करता है। ये चालक की लंबाई क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं करता, केवल किस पर निर्भर करता है, पदार्थ पर निर्भर करता है। केवल यह पदार्थ पर निर्भर करता है। और तो बहुत चीजें हैं, बहुत तरीके हैं, बट अपन को इतना काम चल जाएगा। बस तीन अंतर लिखने थे, मैंने आपको तीन बता दिए मेन मेन। बाकी आपके सही भी हो सकते हैं जो आपने अलग लिखे होंगे, उनको चेक कर लीजिएगा बुक से जहां से आप पढ़ के गए थे। चलो भाई, अब कह रहा है सामर्थ्य 100 वाट और 400 वाट के दो बल के प्रतिरोधों की तुलना कीजिए जब इनकी वोल्टता समान है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन, एकदम लल्लू टाइप क्वेश्चन आ गया, ये इजी टाइप का क्वेश्चन। आइए इसको कैसे करते हैं देख लीजिए, थोड़ा सा इसको ले चलते हैं साइड में। कंपेयर करना है इनके किसको, कंपेयर करना है इनकी पावर को। तो बच्चों पावर P इक्वल टू कितना होता है, वी स्क्वायर अपॉन आर हुआ करता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमको किसको तुलना करता है, प्रतिरोधों की तुलना करना है। तो आर इक्वल टू कितना आ जाएगा, वी स्क्वायर अपॉन पी। तो दो केस बनेंगे, सबसे पहला R one equal to V one square upon P, P one A, और दूसरा आर टू इक्वल टू हो गया वी टू स्क्वायर अपॉन में कितना पी टू। चलो दोनों को डिवाइड कर दो, R one upon R two equal to V one square upon P one divided by V two square upon P two, ठीक है ना। तो देखिए 100 वाट है, 400 वाट है, वोल्टेज दोनों का सेम है। पहले इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लो, V square V one square upon P one, ये ऊपर चला जाएगा, पी टू ऊपर आ जाएगा और नीचे कितना आ जाएगा, we to का स्क्वायर। अब देखो भाई क्या है कि दोनों का समान वोल्टता है, मतलब वोल्टेज समान है, मतलब जो we one है वही क्या है, we to है। तो we one square से we to square को काट दो, केवल P two upon P one आ जाएगा। तो पी टू कितना दी गई है आपको, 400 वाट है, और पी वन आपको कितना दिया गया है, 100 वाट है। ओके, तो आपके पास में जो R one upon R two आएगा वो कितना आएगा, फोर रेशियो वन। तो इसका जो अनुपात आ रहा है क्या है, चार अनुपात एक है इसका अनुपात। तो इसका जो आंसर आएगा the ratio is equal to four ratio one, correct answer is four ratio one, पहला पार्ट। ओके, दूसरा पार्ट इसका ज़्यादा मुझे सरल लग रहा है, दूसरा पार्ट भी आइए डिस्कस कर लेते हैं। दूसरा पार्ट क्या कह रहा है, ये देखिए दूसरा पार्ट आपके सामने लेकर, किसी चालक की तार की लंबाई मूल लंबाई का आधा कर देने पर अनुप्रस्थ क्षेत्रफल को दोगुना कर देने पर प्रतिरोध कितना हो जाएगा। तो मान लीजिए सबसे पहले आपके पास जो चालक की लंबाई थी एल थी, ओके, और क्षेत्रफल ए था। पहली जो लंबाई थी एल थी और क्षेत्रफल कितना था? ए था। तो फॉर्मूला क्या बनता अपने पास में? R one equal to rho L upon A. Okay, R one equal to rho L upon A. अब दूसरा देखिए, दूसरा क्या कह रहा है? कह रहा है कि चालक की लंबाई को मूल लंबाई का आधा, तो पदार्थ तो वही है, मतलब रो नहीं बदलेगा। अब जो नई लंबाई है वो एल का आधा है, मतलब एल बाई टू है, और क्षेत्रफल कितना है? दो गुना है, मतलब कितना हो गया? टू ए। ओके, तो आप देखिए ध्यान से, तो सॉरी are to लिखना था यहाँ पे, मैंने पी लिख दिया। तो यहाँ पे रो एल अपॉन ए, ये देखिए ये कितना बन जाएगा? ये बन जाएगा one upon four rho L upon A. और रो एल अपॉन ए क्या था? आर वन था ना, तो मतलब कि क्या हो गया, यहाँ पे आ गया एक बटे चार और कितना आर वन, मतलब आर वन बाई फोर। तो जो नया प्रतिरोध है, है ना, कितना हो जाएगा? नया प्रतिरोध है पुराने प्रतिरोध का चौथाई भाग हो जाएगा, यानी R two equal to R one by four. तो जो नया प्रतिरोध है वो पुराने का एक चौथाई हो गया। करेक्ट आंसर क्या है इसका? एक चौथाई। So R two is equal to R one by four. बहुत बढ़िया। तो R two is equal to R one by four, ये भी क्वेश्चन अच्छा आया, सामान्य क्वेश्चन था, सिंपल था एकदम, कोई कुछ कठिन नहीं था। मैं तो कहूँगा टेंथ क्लास के लेवल का क्वेश्चन है ये तो, जो अभी पिछला दिया आपको। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, फिफ्टीन तो कर लिया ना, हाँ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिए, ये थोड़ा सा आपको थकाएगा ये क्वेश्चन। ऑप्टिक्स आती है तो थोड़ा सा तो परेशान करती है। चलिए इस क्वेश्चन को हम ले आए हैं यहाँ पर, अब इसको सॉल्व करते हैं। देखिए क्या कह रहा है ये क्वेश्चन, इधर रख दो इसको भाई, ओके। चलिए क्या कह रहा है ये क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। हम्म, किसी उभयोत्तल लेंस के दो फलकों की वक्रता त्रिज्याएँ 10 और 15 सेंटीमीटर है। तो ये देखिए उभयोत्तल मतलब दोनों तरफ से उत्तल, ठीक है ना, ये हो गया आपके पास में उभयोत्तल मतलब दोनों तरफ से उत्तल है, 10 और 15 सेंटीमीटर है, उसकी फोकस दूरी 12 सेंटीमीटर। तो यहाँ से जो कि देखिए फोकस मतलब क्या होता है, ये वाला फोकस होता है, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम F2 बोलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम F2 बोलते हैं, द्वितीय मुख्य फोकस बोलते हैं। तो यहाँ पर जो आर, यहाँ पे क्या होती है, यहाँ पे F2 है, F2 आपको कितनी दी गई है, 12, ठीक है ना। फोकस दूरी कितनी है अपने पास में, 12 centimetre. Okay, so F two equals to twelve centimetre, यहाँ लिखते जाइए एफ टू इक्वल टू कितना है, 12 सेंटीमीटर। अब वो भी पॉजिटिव में, वो भी क्या है, पॉजिटिव में। अब देखिए यदि यहाँ F2 है तो यहाँ इसी तरफ क्या होगा, R2 होगा। ओके, R2, तो R2 जो है कह रहा है उनके फलकों की वक्रता त्रिज्याएँ 10 और 15 हैं। ओके, तो 10 और 15 मतलब ऐसे सीरियली मान लीजिए कि ये R1 है और ये R2 है, तो R2 आपके पास कितना होगा, प्लस पंद्रह सेंटीमीटर, प्लस पंद्रह सेंटीमीटर। ओके, आ, और आपके पास में <clears throat> दूसरा है फोकस दूरी बार बारह हो गया है और एक दी है 10, तो R1 one equal to कितना हो जाएगा, देखो R1 one equal to कितनी हो जाएगी यहाँ पे, जब R2 इधर है तो R1 पीछे की तरफ हो जाएगी, तो आर वन कितनी हो जाएगी? माइनस का टेन। ओ भाई, माइनस का टेन सेंटीमीटर, क्योंकि बैक साइड आपने ली है। चलिए, फोकस लेंस मेकर का फॉर्मूला क्या होता है? One upon F equal to mu minus one, one upon R one minus one upon R two. ये फॉर्मूला होता है लेंस मेकर का formula, mu minus one, one upon R one minus one upon R two. अब इस फॉर्मूले से हम इसको सॉल्व करेंगे। ओके, तो ये जो फॉर्मूला आप इसको याद कर लीजिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। मतलब physics में ऑप्टिक्स का मैं कहूँगा कि 80% तो यही फॉर्मूला आता है। आज तक मैंने जो एग्जाम्स देखे हैं इसमें 80% ये फॉर्मूला आता है। तो बढ़िया न्यूमेरिकल है, मतलब जो बच्चे तैयारी करके नहीं गए हैं वो न्यूमेरिकल इसको नहीं कर पाएंगे। मतलब ये बेसिक बहुत है इस न्यूमेरिकल में, बहुत बढ़िया वाला तगड़ा वाला बेसिक लगा हुआ है। तो चलिए देखते हैं कैसे करना है इस क्वेश्चन को। One upon F equal to mu minus one, one upon R one minus one upon R two. R one R two मैंने आपको बता ही दिया है। तो वन अपॉन एफ, देखिए फोकल लेंथ आपको ट्वेल्व दी गई, यहाँ ट्वेल्व रख दो। म्यू आपको फाइंड करना है minus one, one upon R one, R one कितना है माइनस का टेन है, और plus one upon R two, R two कितना भाई साहब फिफ्टीन है। और यहाँ पे ओके ओ एट्टी क्यों लिख रहा हूँ भाई। So one upon twelve is equals to mu minus one, पहले एलसीएम ले लो तो माइनस का दस और पंद्रह, ओके तो दस और पंद्रह का एलसीएम ले लो, दस और पंद्रह का, तो सबसे पहले दो से जाएगा पाँच बार, ये पंद्रह छोड़ दो, फिर तीन से जाएगा तो ये भी पाँच, ये भी पाँच, और फिर पाँच से जाएगा तो दो तीन छः पंचे तीस हो गया, तीस हो गया यहाँ पे, ठीक है ना। और अब आपके पास में देखिए तीस है, यहाँ पे कितना आएगा, यहाँ पे आएगा दस तिया तीस और प्लस का कितना हो गया दो हो गया, ठीक है ना। ओके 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 ओके, सब कुछ सही चल रहा है, बिल्कुल सही चल रहा है, चलते हैं आगे। चलिए ओके, अब सॉल्व करता हूँ। So one upon twelve is equal to mu minus one, okay, और यहाँ पर कितना हो गया minus one upon thirty, minus one upon thirty. कुछ काटना चाहो तो काट दो, दो से छः बार, और ये कितना हो गया पंद्रह बार। तो अब एलसीएम ले लीजिए आप, तो देखिए यहाँ पे पंद्रह एक हो जाएगा, और ये कितना हो गया माइनस सिक्स हो गया, और ये कितना हो गया mu minus one, mu minus का वन, ठीक है ना, म्यू माइनस का वन। तो, तो यहाँ पे, अ, फिफ्टीन जो है, फिफ्टीन वन से मल्टीप्लाई हो गया, बिल्कुल सही है, वन से मल्टीप्लाई हो गया है फिफ्टीन, ओके, और फिफ्टीन वन से मल्टीप्लाई होने के बाद फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, और mu minus one, one upon R one minus one upon R two. तो एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, कोई मिस्टेक हुई है मेरे से। One upon R one minus one upon R two है, देखिए यहाँ पर गलती हुई तभी तो आंसर खराब हो रहा है। देखो यहाँ पे क्या था, माइनस था ना, तो इधर पे माइनस आएगा, यहाँ मैंने प्लस कर दिया, I don't know क्यों कर दिया।
ये गलती हुई है भाई साहब। Okay so one upon R one minus one upon R two तो वन अपॉन आर वन कितना है? देखिए आपके पास में आर वन जो है बैक साइड में है तो माइनस का टेन हो गया है, और are to जो है इस तरफ़ है तो ये प्लस हो गया है माइनस हो गया, क्योंकि माइनस है ओरिजिनली साइन। अब एक चीज़ देखिए दोस्तों, हमारा आंसर जो है यहाँ नेगेटिव आ रहा मतलब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमारा क्या आता दिख रहा, हमें नेगेटिव आता दिख रहा। It means हमसे कोई ना कोई गलती हुई है। तो चलिए देखता हूँ मैं, थोड़ी सी कहीं ना कहीं मिस्टेक हो रही है। कहाँ पे मिस्टेक हो रही है? शायद आर वन are to के कॉम्बिनेशन में मिस्टेक हुई है। देखिए यहाँ पे एक चीज़ करते हैं, ये फेस होती है एल वन, ये फेस होती है एल टू। हाँ हाँ ये इस, इस वजह से गलती हो गई है। देखिए एल वन ये वाली फेस होती है, लेफ्ट वाली फेस, तो लेफ्ट वाली फेस के लिए जो आर वन है वो इस तरफ जाता है और are to है वो इस तरफ जाएगा। तो ये गलती हो गई थी हमसे, ये हमारे पास are to यहाँ जाएगा, बस ये गलती हो गई थी। ओके, सो आर वन हमारा किस तरफ रहेगा, राइट साइड रहेगा, तो आर वन हमारा पॉजिटिव हो जाएगा। सो ये अपने पास में प्लस वन अपॉन टेन कर लीजिए, गलती हो गई यहाँ पे, सुधार लीजिए। सो आर वन किस तरफ रहेगा, क्योंकि फेस एल वन ऐसे होती, ये होती है एल वन, और एल वन का जो रेडियस ऑफ कर्वेचर मिलेगा वो इधर मिलेगा, मतलब वक्रता त्रिज्या जो मिलेगी वो इधर मिलेगी। ओके, लेंस वाला पार्ट है। और दूसरा जो है ये एल टू वाला पार्ट यहाँ हुआ करता है, ठीक है ना। तो इसकी जो फोकस, इसका जो रेडियस ऑफ कर्वेचर मिलेगा वो इधर मिलेगा। तो ये एक मिस्टेक हो रही थी, इस वजह से ये गड़बड़ हमारा आंसर आ रहा था। तो आर वन हमारे पास कितना हो जाएगा, देखिए आर वन हमारे पास हो जाएगा टेन, तो आर वन प्लस का टेन है, और जो are to है वो हमारे पास कितना है, माइनस का फिफ्टीन। अब बिल्कुल सही है। So one upon R one minus one upon R two, तो ये हो गया माइनस का फिफ्टीन, तो माइनस माइनस कितना हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। यस, यहाँ पे अब सुधार लीजिए, अब गलती शायद दूर कर ली हमने। तो mu minus one, one upon R one मतलब वन अपॉन टेन, और माइनस माइनस कितना हो गया, वन अपॉन फिफ्टीन। चलिए अब इसको हमको सिंप्लीफाई करना है। ऑप्टिक्स में काफ़ी सारी चीज़ें ध्यान में रखनी पड़ती है, इसलिए ऑप्टिक्स को जो है मैं बहुत टफ बोलता भी हूँ, कहता भी हूँ कि थोड़ी सी डिफ़िकल्ट है, इसमें बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन आपका लगता है, पढ़ने में काफ़ी चीज़ें याद रखनी पड़ती है। जैसे यहाँ पे चिन्ह में मुझसे गलती हो गई है तो समझिए कि आर वन are to ध्यान रखना पड़ा, नहीं तो कैजुअली अगर आप करोगे तो गलती हो ही जाती है। सो वन अपॉन ट्वेल्व, अच्छा मुझे मेरी गलती का कैसे पता चल गया, क्योंकि आंसर नेगेटिव आ रहा था और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कभी नेगेटिव नहीं आ सकता है, इसलिए मुझे लग गया कि हाँ मेरी कहीं ना कहीं गलती है, अदरवाइज मुझे पता नहीं चलता शायद मैंने गलती कर दी थी। तो दस और पंद्रह, अभी एलसीएम मैंने निकाला था, थर्टी आया था ना शायद, पाँच से देखिए दो बार, पाँच से तीन बार, हाँ तीस आएगा, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे तीस हो गया, यहाँ पे हो गया दस तिया तीस, और यहाँ पे हो गया कितना पाँच, तो एक बटे बारह equal to mu minus one, तो छः अपॉन में कितना तीस।
यस, ये देखिए, तो ऊपर, ओहो भाई क्या कर रहा हूँ मैं, छः क्यों आएगा, पाँच आएगा, पाँच बटे तीस, ओके, फाइव बाई थर्टी, तो कितना आ गया, वन बाई सिक्स आ गया, ठीक है ना। So one by twelve equals to mu minus one into one by six. So बच्चों mu minus one equal to one by twelve multiply by six ऊपर चला जाएगा, वन नीचे आ जाएगा, तो कितना हो गया, वन अपॉन टू हो गया। So mu minus one is equals to one by two, तो mu is equal to one plus one by two, answer कितना है, थ्री बाई टू, एग्जैक्टली आंसर है, बिल्कुल थ्री बाई टू आएगा। आंसर के देखने से लग रहा है करेक्ट आंसर आया बिल्कुल। सो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा, three by two is the correct answer, ठीक है ना। तो ये इसको एक बार आप लोग सॉल्व कर लीजिए, अगर ये आपका बिल्कुल इसी तरीके का क्वेश्चन आपने किया है तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है, अदरवाइज नहीं तो गलत है। और याद रखिएगा एक बार जो गलती मैंने एक बार की है, मैं एक बार फिर से आपको रिकॉल कर देता हूँ कि जब भी आप लेंस बनाइए, ये देखिए ये लेंस होता है, ओके, तो लेंस में ये वाला पार्ट जो है एल वन है और ये वाला पार्ट जो होता है एल टू होता है, ओके, ये होता है बाई कॉन्वेक्स लेंस, बाई कॉन्वेक्स यानी उभयोत्तल हिंदी में बोलते हैं। तो एल वन की जो आपके पास सेंटर ऑफ कर्वेचर आएगी वो यहाँ पर आएगी सी वन, ओके, और ये आर वन बनती है। और जो एल टू की वजह से इस वाले पार्ट जो आएगी ये सी टू आएगी, ओके, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, इसको हम बोलते हैं आर वन, ये हो गया, ये are to है, ओके, ये हमारे पास में क्या बन चुका है, ये are to हो चुका है, डन। तो इसको ध्यान में रखिएगा, इसी को यूज करके फॉर्मूला लगाना है, और फॉर्मूला होता है one upon F focal length equal to mu minus one, one upon R one minus one upon R two, ठीक है ना, यस। तो इसके लिए याद रखिएगा कि जो आर वन होती है वो क्या होती है, पॉजिटिव होती है, और जो are to होती है वो क्या होती है, नेगेटिव होती है। तो इसको यूज करके फॉर्मूला लगाइए, आपका आंसर आ जाएगा। अगले सवाल की ओर चलते हैं, ये लो भाई अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 16 का सेकेंड पार्ट, इसमें भी शायद यही फॉर्मूला लगने वाला है। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर 16 का सेकेंड पार्ट क्या कह रहा है। किसी उत्तल लेंस में वायु की फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर है, ओके, मतलब मान लीजिए आपके पास में कोई उत्तल लेंस है, ओके, और इसकी फोकल लेंथ हवा में, मतलब ये अंदर का मीडियम बाहर का म्यू ए है और अंदर का तो ग्लास है ही है, तो ये पहली कंडीशन दी गई है। इसकी फोकल लेंथ कितनी है, 20 है, मतलब एफ एयर इक्वल्स टू 20। चलिए तो मैं फॉर्मूला लिखता हूँ, देखिए क्या बनेगा, one upon F air equal to A mu g, मतलब एयर से लेके ग्लास, एयर है बाहर अंदर ग्लास है, तो A mu g one upon R one minus one upon R two. बहुत बढ़िया, नंबर वन फार्मूला। दूसरा देखिए, जल में इसकी फोकस दूरी क्या है? मतलब आपका दूसरा कह रहा है, सीन क्या कह रहा है कि आपने इसी चीज को आपने पानी में डाल दिया। बहुत बढ़िया, पानी में आपने डाल दिया है तो बाहर का मीडियम क्या हो चुका है, म्यू वाटर, अंदर का मीडियम तो ग्लास है। तो मैं क्या लिखूंगा, one upon F water is equals to, अब जो रिलेटिव मीडियम बनेगा, सापेक्षिक माध्यम बनेगा, वो क्या होगा, डब्ल्यू म्यू जी, मतलब वाटर से लेके glass, one upon R one minus one upon R two, relation number two. अब आप एक काम करिए, दोनों को भाग दे दीजिए, दोनों को डिवाइड कर दीजिए, तो आपके पास आंसर दिखना लगभग लगभग शुरू हो जाएगा। तो आइए दोनों को डिवाइड करते हैं हम, ठीक है ना। यस, ये हमारे पास था, आ चुका था। अब मैंने डिवाइड कर दिया, one upon F A divide by one upon F W, बहुत बढ़िया। One upon F A divide by one upon F W कितना हो जाएगा, देखो यहाँ से ये क्या है, ये है ए, और ये गलत लिख दिया, A mu G, okay, one upon R one minus one upon R two, और ये क्या है, ये है डब्ल्यू म्यू जी, that है one upon R one minus one upon R two, ठीक है, ओके। इससे ये आप कैंसिल कर दीजिए, so one upon F A divide by one upon F W is equals to, चलिए एक काम करो, इसको भी सिंप्लीफाई कर लो। एफ डब्ल्यू सबसे ऊपर आ जाएगा मल्टीप्लाई होके, जो सबसे नीचे वो सबसे ऊपर, और जो नीचे हो तो नीचे ही रहता है। और ऊपर क्या बच गया आपके पास, A mu G. A mu G मतलब, ए म्यू जी मतलब mu G upon mu A divided by W mu G का मतलब mu G upon mu W. बहुत बढ़िया, ये देखो ये फॉर्मूला आपने लगा दिया, सापेक्षिक अपवर्तनांक का, रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूले से इसको बांट दिया। So F W upon F A, देखो एफ ए आपको क्वेश्चन में दिया गया था, एफ ए आपके पास कितनी, ट्वेंटी सेंटीमीटर है, तो मतलब एयर की फोकल लेंथ आपके पास में ट्वेंटी है, तो यहाँ पर आप कितना पुट कर दो, twenty is equals to mu G, मतलब ग्लास का अपवर्तनांक, एयर का कितना होता है वन, और ऊपर कितना आ जाएगा, हम्म, ऊपर आ जाएगा म्यू डब्ल्यू, ओके, अपॉन में कितना म्यू जी हो जाएगा, ठीक ना। तो mu G upon mu A और डब्ल्यू म्यू जी बिल्कुल सही है। म्यू जी से म्यू जी क्या हो गया, cancel. So one upon twenty is equals to mu W, water की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। देखिए वाटर की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है, एयर वाटर की कितनी दी गई है, one point three three, okay okay, air and water, air and water की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपको वन पॉइंट थ्री थ्री दी गई है, मतलब वाटर की जो प्योर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो आपको वन पॉइंट थ्री थ्री दी गई है। सो केवल कितना आ जाएगा, वन पॉइंट थ्री थ्री, ओके। और ऊपर में क्या चल रहा है, ऊपर में चल रहा है एफ डब्ल्यू, तो आंसर हाजिर है आपका, F W is equal to कितना हो जाएगा, one point three three multiply by twenty. तो इसको सॉल्व कर लीजिए, जो आंसर आएगा वही करेक्ट आंसर होगा आपका। इसको सॉल्व करने के लिए कैसे कर दूं मैं, इसको हंड्रेड कर दूं, ओके, बीस से कितने बार कट गया, पाँच बार कट गया, तो answer F W is equal to one thirty three upon five centimetre, यही आपका आंसर बनेगा। Okay done.
तो बढ़िया क्वेश्चन आया है कुल मिला के, मतलब खतरनाक टाइप का ही क्वेश्चन कह सकता हूँ इसको मैं, है ना। आ, इतना आसान तो नहीं, न्यूमेरिकल मतलब है आसान, बट प्रैक्टिस ऑलमोस्ट बच्चे इतनी करते कहाँ हैं कि भाई इस लेवल के क्वेश्चन करें। अपने बच्चे इतना पढ़ते नहीं है, इतनी डेप्थ में नहीं पढ़ते, इतनी गहराई में नहीं पढ़ते हैं कि उनको ये क्वेश्चन थोड़ा सरल लगे। मतलब बहुत सारे बच्चों ने ये सवाल छोड़ा होगा, ये वाला सवाल जो है बहुत सारे बच्चों ने छोड़ दिया होगा। चलिए, निज अर्धचालक बाह्य अर्धचालक में अंतर, लड्डू फूट गया, इजी क्वेश्चंस आ गए भाई। निज अर्धचालक और बाह्य अर्धचालक थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, जरूर बन गया होगा। ऑन और वाला क्वेश्चन, पीएन संधि डायोड किसे कहते हैं, पूर्ण तरंगकारी के रूप में इसका चित्र समझाइए। बहुत ही आसान क्वेश्चन, फुल टू लड्डू, दो लड्डू वाला क्वेश्चन। देखो भाई सब दो लड्डू बना दिए मैंने, बहुत ही आसान क्वेश्चन था, आपको तरंग दिष्टकारी बनाना था, बन गया होगा सबसे। इसका क्या बताऊं मैं, बड़े बड़े क्वेश्चन, इनके सोल्यूशंस तो आपके पास होंगे। स्वप्रेरकत्व किसे कहते हैं, स्वप्रेरकत्व किसे कहते हैं, तो देखिए फॉर्मूला बनाना था phi is equals to L I से, है ना, phi equal to L I से। स्वप्रेरकत्व किसे कहते हैं, so phi upon I is equals to L. Okay, तो इसकी परिभाषा आपको यहाँ से बनानी थी कि किसी कुंडली में एकांक धारा प्रवाहित करने पर I equals to one लेने पर जितना अमाउंट ऑफ फ्लक्स, जितना फ्लक्स उस कुंडली से संबंधित हो जाता है उसको हम उस कुंडली का स्वप्रेरकत्व या स्वप्रेरण गुणांक कहते हैं। एक परिनालिका के अंदर स्वप्रेरण के लिए व्यंजक उत्पन्न कीजिए, तो इसको, इसके मान को प्रभावित करने वाले कारण, तो L की वैल्यू निकलवाई थी मैंने mu zero N square I A करके जो वैल्यू निकलवाई थी वो यहाँ पे वैल्यू आपको ऐसी कुछ निकालनी थी, और उसको प्रभावित करने वाले कारक वही फेरों की संख्या, लंबाई, क्षेत्रफल जो भी है वो सब लिखना था। चलिए अगला है ट्रांसफार्मर किसे कहते हैं, तो बहुत ही सिंपल, ट्रांसफार्मर एक युक्ति है जिसके द्वारा इन निर्गत शक्ति और आ, मतलब इनपुट पावर को एक निर्गत शक्ति को एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजा जाता है। ओके, जिसके कारण, जिसकी मदद से शक्ति को, पावर को एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजा जाता है। दो प्रकार के ट्रांसफार्मर होते हैं, एक स्टेप अप, अगर आउटपुट वोल्टेज यानी कि we out जो होता है, निर्गत वोल्टेज जो होता है वो अगर वी इन से बड़ा होता है, वी इन से बड़ा होता है तो उसको हम बोलते हैं कि ये स्टेप अप है यानी ऊंचाई है, और अगर छोटा होता है तो उसको हम अपचाई बोलते हैं। तो ये खैर दो चीज़ें बड़े आराम से समझ में आ गई। इसके सिद्धांत एवं इसमें होने वाली ऊर्जा क्षय को समझाइए। इसके सिद्धांत तो बताया था कि ये जो होता है अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। ऊर्जा क्षय मैंने बताया था कई प्रकार के इसमें ऊर्जा क्षय होते हैं। एक होता है शैथिल्य ह्रास होता है, एक होता है इसमें ताम्र ह्रास होता है, और एक और कौन सा बताया था मैंने, ताम्र हो गया, शैथिल्य हो गया, सोचो कौन सा होता है। और एक होता है भंवर धारा। हाँ तो एक होता है भंवर धारा का ह्रास हुआ करता है। तो इसको अपन ने इतने टाइप के अपन ने आपसे ट्रांसफार्मर के यूजेस ट्रांसफार्मर बताया था और इसमें इतनी प्रकार की हानियाँ होती है ये बताए थे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 19 जो है आपके exam में वो क्या है, प्रिज्म के पदार्थ के लिए कांच के अपवर्तनांक का सूत्र निर्मित करना है। तो ये पूरा एक बड़ा कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन था और हमने ये भी कहा था कि ये पक्के से आपके exam में आएगा। देखिए और आ ही गया, sine A plus delta M by two upon sine A by two. मतलब मैंने इसको कहा है कि इसको करके जाना, ये डेरिवेशन प्रिज्म में एक ही डेरिवेशन जो था जो ढंग का था और लग रहा था कि आएगा और वाकई में आ गया। अब देखो आप ऑप्टिक्स में आपसे क्या-क्या पूछा गया। देखो ऑप्टिक्स में आपसे दो न्यूमेरिकल रखे गए हैं, खतरनाक एकदम, मतलब ऑप्टिक्स ने तो धूम मचा दी है। और वेव ऑप्टिक्स जो था कि वेव ऑप्टिक्स से आएगा कुछ, क्या आया, एक केवल आया है डिफ्रैक्शन यानी कि विवर्तन वाला क्वेश्चन आया हुआ है ना। तो वेव ऑप्टिक्स ने तो बहुत ज़्यादा निराश कर दिया भाई, मतलब बच्चे व्यतिकरण पढ़ के गए होंगे, काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ के गए होंगे वेव ऑप्टिक्स ने, मगर वेव ऑप्टिक्स ने पूरा निराश कर दिया। और रे ऑप्टिक्स जो है आपकी तरंग प्रकाश, जो आपकी सॉरी किरण प्रकाशिकी है, इसने भर भर के क्वेश्चन दिए हैं। ये देखो इसके बाद ये वाला क्वेश्चन, मतलब भाई एक तो आपने दो न्यूमेरिकल पहले ठोक दिए, दो न्यूमेरिकल आपने किसके दे दिए, लेंस मेकर के। मतलब पेपर बनाने वाले को एकदम, मतलब क्या कहूँ मैं, बहुत मोहब्बत है भाई ऑप्टिक्स से, ज़बरदस्त वाली। पूरे के पूरे क्वेश्चन, मतलब चार चार क्वेश्चन आप ऑप्टिक्स के रख रहे हो, गजब करे हो भाई। मतलब एक ही कंसेप्ट पर तीन क्वेश्चन, <laughs> भाई क्या कहोगे, मजा आ गया। तो one upon F equal to mu two one minus one, one upon R one minus one upon R two, मतलब अंत में आपने लेंस मेकर फॉर्मूला पूछ लिया है, ऊपर प्रिज्म पूछ लिया है, ठीक है ना। और क्या है, और यहाँ पर दो न्यूमेरिकल पूछ लिए, एक ही जैसे आपने दो न्यूमेरिकल पूछ लिए, ठीक है ना। और ऑब्जेक्टिव में चलो कोई कोई नहीं, कोई नहीं, ऑब्जेक्टिव में तो चलो कुछ नहीं पूछा गया। मतलब क्या क्या उम्मीद थी बच्चों को, बच्चों को क्या उम्मीद रही होगी, सरल सूक्ष्मदर्शी खत्म, पूछा ही नहीं। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी खत्म, पूछा ही नहीं, ओके। और क्या उम्मीद रही होगी बच्चों को, एलसीआर सर्किट खत्म, पूछा ही नहीं, ओके। श्रेणी में जो परिपथ होता है, श्रेणी अनुनादी परिपथ, वो भी नहीं पूछा है, ठीक है। फिर उसके बाद कौन से चैप्टर में आ जाओ, चुंबकीय वाले चैप्टर में आ जाओ, तो बच्चों ने क्या क्या रटा होगा, क्या क्या याद किया होगा। देखो उसमें आपने बायोट सेवर्ट लॉ पूछा होगा, वो भी नहीं पूछा आपने। मोटर जनरेटर होगा, वो भी नहीं पूछा आपने। मतलब मेरे ख्याल से पेपर को ऑप्टिक्स में बहुत ज़्यादा इस बार इंटरेस्ट है, पेपर बनाने वाले बंदे को ऑप्टिक्स में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है। और नीचे के क्वेश्चन मुझे काफ़ी ठीक लग रहे हैं, सरल लग रहे हैं, मगर जो ऊपर के क्वेश्चन पूछे गए हैं ये देखिए, ये जो ऊपर के क्वेश्चन जो पूछे गए हैं वो थोड़े से आपके ऐसे लगे कि हल्के से किताबों के अंदर से पूछे गए हैं, डूब डूब करके क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है ना। अब देखो ऑप्टिक्स का न्यूमेरिकल आप देखो, क्वेश्चन नंबर थ्री पे भी ऑप्टिक्स का न्यूमेरिकल आया है। लो भाई, मतलब तीन नंबर पर ऑप्टिक्स का न्यूमेरिकल एक आया। अगर मैं ऑप्टिक्स के क्वेश्चन जोड़ूं तो चलो एक बार देखते हैं क्या आया है, ठीक है। तीन नंबर का ये न्यूमेरिकल हो गया। देन इसके बाद प्रिज्म का क्वेश्चन आया है, कितने नंबर का, चार का या पाँच का, मेरे ख्याल से ऐसी पाँच का कितने का होता है भाई ये, फोर मार्क्स का होता होगा ना शायद, फोर या फाइव का जो भी होगा देख लेना आप लोग। तो एक तो ये आया हुआ है, ठीक है, और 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 ठीक है। अच्छा ये मतलब ऑल्टरनेट है, ठीक है, ऑल्टरनेट पेपर देख रहा हूँ मैं, मतलब जो अलग अलग सेट आए हैं ना इसमें इन लोगों ने आगे पीछे कर रखे हैं। तो मेरे पास दो सेट के पेपर हैं, तो किसी में कुछ ऊपर है किसी में कुछ नीचे है, तो इस तरीके के क्वेश्चन हैं। एटम में आ गया क्या, समस्थानिक आ गया है, और हाइड्रोजन के दो समस्थानिक के नाम लिखने हैं। एक मिनट, कुछ बाकी भी अभी अपने पास में पेपर, वो भी करना करना पड़ता है। तो चलिए ये तो देख लिया, इसमें ये वाला पार्ट तो कंप्लीट हो गया है। और दूसरा सेट देखते हैं, दूसरे सेट में क्या आया है। चार सेट यहाँ पे आए हैं ए बी सी डी, उसमें चार सेट में अलग अलग टाइप के क्वेश्चन आए हैं। चलिए दूसरा सेट देखते हैं वो क्या आया है। इसको थोड़ा सा मैं रोटेट कर लूँ तो बढ़िया दिखेगा। चलिए तो ये मैंने बता दिया आपको। लो फिर ऑप्टिक्स आ गया, ऑप्टिक्स का क्वेश्चन, मतलब क्या भाई मजे करा दिए ऑप्टिक्स ने। तो संयुग्मी फोकस किसे कहते हैं? मुख्य अक्ष, तो किसी लेंस की मुख्य अक्ष पर ऐसे दर्पण की लेंस के मुख्य अक्ष पर ऐसे बिंदु होते हैं कि जिसमें ऑब्जेक्ट को पहले स्थान पर रखो उसका प्रतिबिंब दूसरे स्थान पर बनता है, और ऑब्जेक्ट को दूसरे स्थान पर रखो उसका प्रतिबिंब पहले स्थान पर बनता है। इन बिंदुओं के जोड़े को क्या बोलते हैं आपका, इनको हम बोलते हैं संयुग्मी फोकस। अपवर्ती दूरदर्शी तथा परावर्ती दूरदर्शी में दो अंतर बताना है। तो अपवर्ती यानी कि रिफ्रैक्टिव टेलीस्कोप और रिफ्लेक्टिव टेलीस्कोप में दो अंतर बताने हैं। तो इसमें एक तो चीज ये होता है कि reflective telescope sorry refractor telescope में जो होता है मिरर का इस्तेमाल नहीं होता है, क्योंकि ये रिफ्रैक्टिव है यानी अपवर्ती है। और जो परावर्ती दूरदर्शी है इसमें मिरर का इस्तेमाल हुआ करता है, इसमें मिरर का इस्तेमाल हुआ करता है। दूसरा अंतर शायद ये है कि इसमें से एक की एफिशिएंसी यानी दक्षता ज़्यादा है और एक की एफिशिएंसी कम है। वो मुझे राइट now याद नहीं आ रहा है कि किसकी दक्षता ज़्यादा है किसकी दक्षता कम है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या होता है? आइंस्टाइन का प्रकाश विद्युत समीकरण, बढ़िया क्वेश्चन आया है, आराम से कर लग सकते हैं। आपकी जब कोई धातु की सतह पर कोई किरण आपतित होती है तो इलेक्ट्रॉन निकल जाता है, है ना, प्रकाश किरण या विद्युत चुंबकीय तरंगें आपतित होती हैं तो इलेक्ट्रॉन निकल जाता है, इसको बोलते हैं अपन प्रकाश विद्युत प्रभाव। आइंस्टाइन का समीकरण भी बहुत आसान था, एच न्यू बराबर एच न्यू नॉट कार्यफलन प्लस अधिकतम काइनेटिक एनर्जी अधिकतम गतिज ऊर्जा, ये भी आप कर दिए होंगे। डी ब्रॉगली द्रव्य तरंगे क्या है? देखो भाई साहब, क्वेश्चन में ही दे दिया डी ब्रॉगली। अभी पूछा था कि डी ब्रॉगली तरंगे कैसी तरंगे ऑब्जेक्टिव में, यहाँ पे मदद कर दी इस क्वेश्चन वाले ने कि डी ब्रॉगली तरंगे विद्युत चुंबकीय तरंगे नहीं है, द्रव्य तरंगे। मतलब प्रश्न में ही, प्रश्न पत्र में ही आपको आंसर दे दिया है। डी ब्रॉगली तरंग का समीकरण लिखना है, तो तरंग का समीकरण, डी ब्रॉगली तरंग का समीकरण, तरंग समीकरण मतलब ये lambda equal to H upon P, ये समीकरण आपको बना था। बोर मॉडल की कोई दो परिकल्पनाएँ लिखिए, तो भाई आपको बता देना था कि जो सभी इलेक्ट्रॉन होते हैं वो अलग अलग कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं। ओके, ये कक्षाएँ क्या होती हैं, वृत्ताकार हुआ करती हैं। और इसके बाद ये आपको लिख देना था कि जो L होता है that is equal to N H upon two pi, यानी जो कोणीय संवेग होता है वो एच अपॉन टू पाई का गुणज होता है। इसके बाद परमाणु के नाभिकीय मॉडल की खोज किसने की थी, तो रदरफोर्ड साहब ने नाभिकीय मॉडल की खोज की थी। इसका चित्र बनाना था आपको नाभिकीय मॉडल का, प्रोटॉन बना करके यहाँ पे इलेक्ट्रॉन बनाने थे। समस्थानिक किसे कहते हैं, बन गया होगा। हाइड्रोजन के दो समस्थानिक तो मैंने तीन बताए थे भाई साहब, हाइड्रोजन के one H one, one H two और वन एच थ्री, जिनको प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम कहते हैं। समभारिक किसे कहते हैं, ऐसे परमाणु, ऐसे तत्व जिनके परमाणु भार समान होते हैं मगर परमाणु क्रमांक अलग अलग होते हैं, इनको हम क्या बोलते हैं, समभारिक बोला करते हैं, ठीक है ना। यस, तो ये वाला पार्ट भी हो गया है, इधर वाला पार्ट भी हो गया है। ओके, दूसरे वाले क्वेश्चन पेपर को देखूं तो बायोट सेवर्ट लॉ सदिश रूप में करा दिया, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं करा दी। ओके, इसके बाद ये शक्ति वाला क्वेश्चन भी करा दिया, ये भी करा दिया। संयुग्मी फोकस मैंने अभी अभी आपको बता दिया। अपवर्ती दूरदर्शी और परावर्ती दूरदर्शी में दोनों में अंतर भी बता दिए। प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या है ये भी बता दिया। डी ब्रॉगली द्रव तरंगे क्या है ये भी बता दिया। बोर मॉडल की दो परिकल्पनाएं बता दी। परमाणु के नाभिकीय मॉडल की खोज रदरफोर्ड साहब ने की थी। ओके, समस्थानिक समभारिक दोनों बता दिए। मूल आवेश पहले ही बता दिया। इलेक्ट्रॉन का बता दिया कि कहाँ से कहाँ। विद्युत सेल किसे कहते हैं बता दिया। ओम का नियम भी बता दिया। ओके ओके, ये देखिए ये वाला न्यूमेरिकल तो हो ही गया हम लोग का उभयोत्तल लेंस वाला। और गॉस के नियम के द्वारा व्युत्क्रम वर्ग का डेरिवेशन, चालक की धारता भी मैंने बता दी आपको C equal to Q upon V से। विद्युत वाहक बल और विभवांतर में कोई तीन अंतर ये भी मैंने बता दिए। किसी चालक के प्रतिरोध विशिष्ट प्रतिरोध में अंतर भी बता दिया। एक सामर्थ्य 100 वोल्ट और 400 वोल्ट वाले प्रतिरोध की तुलना भी करा दी और चालक का क्षेत्र या आधा करने वाला भी करा दिया मैंने आपको। निज अर्ध चालक बाहर चालक में अंतर बता दिया। पीएन संधि डायोड भी बता दिया। स्वप्रेरकत्व का डेरिवेशन खुद से करने को कहा, ट्रांसफार्मर बता दिया। प्रिज्म के पदार्थ का डेरिवेशन काफ़ी बड़ा था ये भी बोल दिया था। और पतला लेंस के लिए लेंस निर्माता का सूत्र ये तो मैंने बताया ही था कि बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, अच्छा देखिए मैंने यहाँ पर क्या रहा था आपको one mu two, okay one mu two मतलब दूसरे माध्यम का पहले माध्यम के साथ में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, इसी को म्यू टू वन लिखा जाता है, तो वो दोनों बातें एक ही है। तो इस तरीके से हमारा जो PHYSICS के पेपर का पूरा विश्लेषण बड़े मज़ेदार तरीके से, बड़े प्यार से बड़े अच्छे तरीके से हमने कवर कर लिया है। एंड I hope बच्चों कि आपको ये पूरा का पूरा विश्लेषण बहुत पसंद आएगा। अगर पसंद आया है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए। और thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study zone. बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।